हेलो फ्रेंड्स, मैं गौरव आपका Exam तक यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। इस वीडियो में हम आपके बत, आपको बताएंगे कि जो यूपीएसआई का medical है वो डिले आखिर क्यों हुआ, क्योंकि दोस्तों एक कटिंग आई है न्यूज़पेपर में, उसमें ये सब कुछ स्पष्ट कर दिया, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू। फ्रेंड्स, यदि आपको medical से संबंधित कोई भी समस्या हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर केवल मैसेज करिए, आप कॉल बिल्कुल भी ना करिए। ठीक है फ्रेंड्स, आपको मैसेज करना जो भी आपकी समस्या है। और दोस्तों, ये मैंने यूपीएसआई में सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के लिए मैंने एक टेलीग्राम चैनल अलग से बनाया है, जिसमें 1800 से ज़्यादा सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं यूपीएसआई के। जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, जो भी यूपीएसआई केस की अपडेट होगी, सारी की सारी पल पल की खबर मैं 18 जुलाई को इसी में देता रहूँगा, क्योंकि बार बार वीडियो मैं भी नहीं बना सकता हूँ। इसलिए आप लोग इस टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लेना। ई Exam तक 112 आप सर्च करना, सबसे ऊपर आ जाएगा भावी दरोगा जी के नाम से, और आप लोग इसको ज्वाइन कर लेना। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे दोस्तों 7 जून की आपकी तारीख थी तो उस समय भी हमने पल पल की अपडेट दी थी कि कौन सा नंबर चल रहा है, क्या प्रोसेस चल रही है, सारी अपडेट हम बिल्कुल पल पल की इसी में देते हैं, वीडियो में नहीं बना पाते हैं, इसलिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन कर लेना। चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए दोस्तों, गलत स्थानांतरण से अस्पतालों में संकट। दोस्तों ये है आपका रीजन जिसकी वजह से आपके जो मेडिकल्स हैं वो डिले हुए हैं। डीएम व सीएमओ ने पत्र लिखकर जताई चिंता, व्यवस्था चौपट। इसमें आपकी मेन चीज़ ये है, तबादला होने के बाद गायब 77 कर्मियों को नोटिस, मतलब कि 77 कर्मी हैं जो कि जिनका ट्रांसफ़र हो गया था। जैसा कि आप सभी को पता था कि 30 जून 2022 को सीएमओज, डॉक्टर्स, इनके सभी की ट्रांसफ़र की लिस्ट आई थी, तो वही प्रक्रिया अभी तक आपकी कंप्लीट नहीं हो पाई है। और हमने आपसे बोला था मेरे जब ये ट्रांसफ़र होते हैं तो ये व्यवस्था असंतुलित हो जाती है और इसीलिए ये असंतुलित है। जब डॉक्टर्स वहाँ पर पहुँचे ही नहीं है तो टीम कैसे गठित हो जाएगी, आप ये चीज़ सोचिए। देखिए, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के निदेशक प्रशासन डॉक्टर राजा गणपति आर की ओर से ऐसे 77 स्वास्थ्य कर्मियों को नोटिस जारी किया गया है जो स्थानांतरण होने के बावजूद अब तक कार्यभार ग्रहण करने जिले में नहीं पहुंचे हैं। कर्मियों को चेतावनी दी गई है कि अगर वह जल्द ज्वाइन नहीं करेंगे तो उन्हें निलंबित किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये है व्यवस्था। कोई चित्रकूट जैसे कहीं आपका सीएमओ है, उसका ट्रांसफ़र चित्रकूट हुआ है, वो चित्रकूट तक अभी उन्होंने उनका जो कार्यभार है वो ग्रहण नहीं किया है। तो मतलब कि बिना सीएमओ, बिना सीएमएस और बिना ही जो कर्मी हैं उनके बावजूद जो असंतुलित की व्यवस्था हो रही है, उसी के चलते आपकी टीम गठित नहीं हुई है। दोस्तों जिसका ट्रांसफ़र होना है वो अभी आया नहीं है और जिसका होना है वो चला गया है, मतलब कि रवानगी रवानी हो गई है और आमद किसी की नहीं हुई नहीं हुई है। इसी की वजह से आपके जो मेडिकल की टीम को गठित करने में समस्या आ रही है, क्योंकि दोस्तों नया जो सीएमओ आता है वो चाहता है कि मैं खुद अब जो, जो अपनी जो टीम है मैं नई खुद बनाऊं। ठीक है फ्रेंड्स, और जब कर्मी नहीं पहुंचे हैं, ऑपरेशंस वगैरह भी नहीं आ पा रहे हैं, डीएम ने भी, प्रत्येक जनपद के डीएमओ ने भी पत्र लिखे हैं, तो उससे समस्या उत्पन्न हो रही है। इसी की वजह से आपका जो मेडिकल का डिले है अब की बार इसकी वजह से हुआ है, डॉक्टर्स की वजह से, सीएमओस की वजह से। और बाकी आपका जो हमारा मुख्यालय है, महानिदेशक साहब है, वहाँ से एकदम तेज़ी से बहुत ही कार्य हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपका रीज़न है, ये हमने आपको पहले ही बताया था, लेकिन आज हमने आपको प्रूफ के साथ बता दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, ये है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, जैसा कि आप सभी को पता है आज है 16 जुलाई। ठीक है, 16 जुलाई आज आपका है और आपकी 18 जुलाई है परसों। परसों आपकी हियरिंग डेट है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। दोस्तों यह 18 जुलाई की डेट इस भर्ती की दिशा और दशा दोनों तय करने वाला है। हालांकि इसमें नेक्स्ट हियरिंग डेट मिलेगी, ऐसा नहीं है कि आदेश को सुरक्षित कर लिया गया है और उसको आदेश सुनाया जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसमें आपको डेट मिलेगी, नेक्स्ट हियरिंग की डेट आपको अवश्य मिलेगी, लेकिन दोस्तों इस डेट से बहुत ज़्यादा आइडिया लग जाएगा कि अब इस भर्ती का इसमें मतलब क्या होने वाला है, क्योंकि दोस्तों अभी किसी को भी नहीं पता कि अब क्या आगे होने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए मात्र एक दिन आपका बीच में है कल का, कल के बाद आपका परसों का है आपकी इसमें नेक्स्ट हियरिंग डेट, और ये आपके दो से ढाई बजे आपकी सुनवाई हो जाएगी। इसलिए दोस्तों आप लोग धैर्य बनाकर रखिए और देखिए इसमें क्या होता है मेरे साथियों। और जो भी अपडेट इससे संबंधित आएगी उसे मैं सबसे पहले अपने यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम चैनल पर शेयर करूंगा, इसलिए आप लोग जो है हमारा टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन कर लेना मेरे साथियों। ठीक है, ये टेलीग्राम चैनल की हमारा यूज़र नेम ये है, और आपको मेडिकल से संबंधित कोई क्वेरी हो तो आप हमको व्हाट्सएप पर कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपकी हियरिंग की डेट हो गई। और दोस्तों रही उसकी बात, जो कि बहुत सारे ऐसे चंदाजीवी थे जो कि सुप्रीम कोर्ट जाने वाले थे, दोबारा से माननीय हाई कोर्ट जाने वाले थे, माननीय सुप्रीम कोर्ट माननीय हाई कोर्ट जाने वाले थे, वो आपका जो चंदा है अच्छे प्रकार से उन्होंने प्रयोग कर लिया है। ठीक है फ्रेंड्स, उनका जब देखो स्टार्टिंग में जब बात हुई थी आज से 20 दिन पहले, तो पता है क्या बोलते थे, 3 दिन में डेट डल जाएगी और 18 जुलाई से पहले इस पर स्टे लग जाएगा। सीधे वो तो स्टे और भर्ती कैंसिल और अक्टूबर में री एग्जाम, उनके हमेशा यही वर्ड रहते थे। और लोगों ने भावनाओं में आकर जितना हो सके उन्होंने डोनेट किया और उनका उन्होंने मिसयूज किया। और दोस्तों इनका एक चीज़ हो रहा है, जैसे कि ये, ये तीन चार लड़के हैं, तीन चार लड़कों के पास कम से कम एक के पास तीन से चार नंबर हैं, उनके पास एक के पास तीन से चार नंबर हैं, तो वो अपने जो चारों नंबर है उनको उसी व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करते हैं, ठीक है, उसी व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करते हैं। तो क-, और फिर दो तीन अपने जो व्हाट्सएप है वो डाउनलोड कर लेते हैं, उसके द्वारा फिर वो खुद ही उसका नाम अलग अलग रखते रख लेते हैं, किसी में कोई नाम और अलग है, किसी में कुछ नाम और अलग है। उसके बावजूद वो मैसेज करते हैं इन-, इनके लिए जो है, मतलब उसमें यह समर्थन दिखाते हैं कि भाई जितना हो सके चंदा इकट्ठा करो, खुद स्क्रीनशॉट वगैरह कर करके देखते हैं, जिससे लोग ये समझते हैं कि हाँ वो कर रहे हैं, ये कर रहे हैं तो हम भी कर रहे हैं। तो इस प्रकार से इनका पूरा एक अब गिरोह इसमें कार्य कर रहा था, जिसमें लोगों को उन्होंने बढ़िया तरह चूना लगा दिया है। और दोस्तों अभी आप देखना, अभी आपसे और चंदा मांगेंगे, अभी टेंशन मत लीजिए, आप थोड़ा धैर्य तो रखिए। और मैंने आपसे तब बोला था जो री एग्जाम वाले कैंडिडेट से कि भाई साहब हम आपकी भावनाओं को समझते हैं, ठीक है, आप अनावश्यक अपना जो क्यों खर्च कर रहे हो, जब आपका पता है लखनऊ बेंच का जो केस है उसकी बराबर मजबूत केस कोई बन नहीं सकता, ये बात याद रख लेना। पैसा सब कुछ नहीं होता है, क्योंकि दोस्तों जो ये यह केस डाला गया है, जो विवेक एग्जाम पर रोजगार विद अंकित सर, वो पचास पचास हज़ार रुपये सभी ने पाँच छः चैनलों ने दिए हैं पचास पचास हज़ार रुपये, तब सोच समझ कर उन्होंने उनको बहुत बड़ा अनुभव है, उनकी हम होड़ कभी नहीं कर सकते, तो उन्होंने इस केस को डाला था। तो उसी में कुछ वो वारदात अपनी रखी थी, जो भी उन्होंने तथ्य थे, और बाकी सब लोग, और लोगों ने पता है क्या समझा, जब अठारह मतलब कि सात जून को जब ऐसा हो गया तो सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट तो एकदम कैंसिल ही हो जाएगा। जब आप एक चीज़ सोचिए, जब मामला हाई कोर्ट के अंदर विचाराधीन है तो माननीय सुप्रीम कोर्ट उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकते तब तक कि माननीय हाई कोर्ट अपना फैसला सुना नहीं देती। ये चीज़ इन लोगों की समझ में स्टार्टिंग से नहीं आई और ना कभी आएगी, और ये हमेशा री एग्जाम की मांग करते रहेंगे और ये करते रह जाएंगे। ये बात एकदम सत्य और सटीक है, ठीक है फ्रेंड्स। तो भाई हमने तो खूब इनको समझाया था, लेकिन इनकी समझ में बिल्कुल भी नहीं आया। ये इनके जो हैं उनके चक्रव्यूह में फंसी जाते हैं आखिर में आके, क्योंकि इनका जो आईक्यू लेवल है उसी स्तर का है, जिस प्रकार से ये उसमें फंस जाते हैं। इनमें थोड़ा अपनी तरफ से माइंड नहीं लगाते हैं कि अगला इंसान आपसे किस एंगल से बात कर रहा है, आपसे क्या चाहता है, ये चीज़ उस चीज़ को समझने की कोशिश ही नहीं करते। तो भाई हमारा तो कुछ जा नहीं रहा, जा आप लोगों का रहा है। आप लोग यार उसकी बजाय, ठीक है आपका केस चल रहा था उसको चलने देते, ग्रुपिंग की बजाय आप लोग अपनी स्टडी पर ध्यान देते। बहुत एग्जाम्स आ रहे हैं, यूपीएसआई, ऐसा नहीं है कि अब ये ऐसी भर्ती है कि भाई पता नहीं क्या पहाड़ है, कुछ नहीं है, भर्तियाँ आएंगी, C G L S, C P O है, U P P C S है, बहुत एसआई में आठ सौ उनतीस फेर आ रही है, आपको फिर से तैयारी करनी चाहिए थी, लेकिन नहीं, आप ग्रुप के चक्कर में पड़ गए। टेलीग्राम जो री एग्जाम वाले हैं टेलीग्राम के चक्कर में पड़ गए कि री एग्जाम होगा, री एग्जाम होगा। अरे आपके कहने से होगा री एग्जाम, जब को जो केस है वो लंबित हो गया माननीय हाई कोर्ट के अंदर, तो फिर आप लोग अपना काम पे लग जाओ। लेकिन इन लोगों ने यहाँ पे सबसे बड़ी गलती कर दी कि यूँ ही टाइम वेस्ट करते रहे और यूँ ही अपने आप को मानसिक शोषण इनका होता रहा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही है भाई, हम तो हमको ज़्यादा समझाएंगे नहीं वरना पता नहीं क्या क्या बोलने लगेंगे। तो यही है दोस्तों, जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, अब आपको समझ में आ गया कि आपका जो मेडिकल है इन्हीं की डॉक्टर्स की वजह से ही डिले हुआ है। और जो माननीय मुख्यालय मुख्यालय से हेडक्वार्टर की तरफ से आपको बिल्कुल भी सुस्ती नहीं दिख रही है, एकदम तेज सर्राटा आपका कार्य हो रहा था, क्योंकि 12 जून को आपका फाइनल रिजल्ट आया था, 18 जून तक ही जो मुख्यालय थे उसने रिपोर्ट मांग ली थी डॉक्टर्स की टीम के लिए, लेकिन डॉक्टर्स ने टीम नहीं बनाई। तो वही हर चीज़ का एक प्रक्रिया होती है, सारे काम तो जो मुख्यालय वो खुद नहीं कर सकता, मेडिकल की बोर्ड वो खुद नहीं बना सकता। तो इस प्रकार से आपका डिले हुआ है और आपकी 18 जुलाई है। देख तो देखते हैं इसमें क्या होता है, जो होगा अच्छा होगा, इसलिए बी पॉजिटिव रहो। जो होगा जिसे ना आप बदल सकते हैं ना मैं बदल सकता हूँ, इसलिए जो माननीय हाईकोर्ट फैसला करेंगे वो उचित होगा। वो दोनों को बैलेंस करके चलते हैं हमेशा, ऐसा नहीं है कि क्यों सेलेक्टेड वाले कैंडिडेट्स हैं उनको एकदम से, वो हमेशा दोनों पक्षों को, मतलब चारों पक्षों को समझो। जो भर्ती बोर्ड है उसका पक्ष अलग से, और जो जिसने रिट डाली उसका अलग से, और जो सेलेक्टेड है उनका अलग से, not selected है उनका, इसलिए एक बैलेंस करके ये सब चीज़ होती है एक साइकिल के अंदर। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, और यदि वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। जय हिंद।